मेरी मुलाकात कांग्रेस के एक पुराने नेताजी से हुई। मैंने उनसे पूछा कि भाई आप टेंस क्यों लग रहे हो, अब तो आपकी पार्टी बहुत अच्छा कर रही है, कर्नाटका में पावर में भी आ गई, आगे के इलेक्शंस में भी ठीक ठाक ही लग रहा है, राजस्थान तो खैर आप हार जाओगे, मध्य प्रदेश में थोड़ा बहुत चांस बचा है आपका। अरे सर वो प्रॉब्लम नहीं है, हार जाएंगे जीत जाएंगे ये सब तो हो जाएगा, हमारी जो मेन प्रॉब्लम है वो पार्लियामेंट के इलेक्शंस के बाद शुरू होगी। तो मैंने कहा पार्लियामेंट के इलेक्शंस तो दूर हैं। अरे सर सिर्फ फोटोवॉल तो पहले ही शुरू हो चुकी। तो मैंने पूछा क्या सर, देखो पार्लियामेंट के इलेक्शंस में तो हम जीत जाएंगे, ये जो I N D I A बना है इसके जीतने के चांसेस अच्छे हैं। तो मैंने कहा चलो फिर क्या करोगे सर, उसके बाद कैबिनेट में कौन आएगा, प्राइम मिनिस्टर कौन बनेगा, National Advisory Council का चेयरमैन कौन बनेगा, ये सब पे सिर्फ फुटबॉल हो रहा है अभी से। तो मैंने कहा जो National Advisory Council है वो तो बेसिकली नॉन ऑफिशियल बॉडी है। अरे सर वो तो ठीक है, लेकिन जितने भी टॉप लीडर्स हैं वो उसके मेंबर बनना चाहते हैं या फिर चेयरमैन बनना चाहते हैं, और सबसे बड़ी प्रॉब्लम तो एक्चुअली प्रियंका की और राहुल की है। तो मैंने कहा इसमें तो कोई खास मेजर इशू नहीं है, राहुल को आप प्राइम मिनिस्टर बना दीजिए, प्रियंका को एनएसी का आप चेयरमैन बना दीजिए, सोनिया जी को एक अंपायर के तरीके से आप रख लीजिए। इन एनी केस वो पॉलिटिकली बहुत ज्यादा एक्टिव तो नहीं है आजकल। अरे सर चलो मैं आपकी बात मान लेता हूं, हमने ये सब किया, लेकिन उसमें एक प्रॉब्लम आ गई। तो मैंने कहा क्या प्रॉब्लम आ गई सर? वो केजरीवाल। तो केजरीवाल क्या कहता है भाई, वो कहता है दोनों में से एक पोजीशन मुझे दे दो। तो भाई मैंने कहा ये तो फिर आपको सोनिया जी के पास ही जाना पड़ेगा, वो इसका सॉल्यूशन निकाल लेंगे। अरे सर उन्होंने तो सॉल्यूशन निकाल लिया था, Arvind Kejriwal को सेटिस्फाई भी कर दिया था। Rahul Gandhi और केजरीवाल के बीच में you know पहले एक साल Rahul Gandhi, फिर केजरीवाल, फिर Rahul Gandhi, फिर केजरीवाल, लेकिन इसी बीच में नीतीश कुमार भी आ गए। तो मैंने कहा फिर आपने क्या किया कि हमने कहा कि चलो छह छह महीने का टेन्योर करेंगे प्राइम मिनिस्टर का, बाकी सब लोग मिनिस्टर रहेंगे। लेकिन नीतीश कुमार ने कहा कि मुझे भी National Advisory Council का चेयरमैन बनना है, अगर आप मुझे प्राइम मिनिस्टर नहीं बना रहे हो तो। अरे मैंने कहा तो फिर इसमें क्या प्रॉब्लम है, करो कुछ एडजस्ट, टाइम का ही तो एडजस्टमेंट करना है। सर लालू आगे, अखिलेश आगे, उधर फिर स्टालिन भी, और ममता दीदी, ममता दीदी कहती हैं कि मैं तो इतनी सीनियर हूं कि मुझे National Advisory Council का चेयरमैन बनना ही चाहिए मिनिमम, अगर आप मुझे प्राइम मिनिस्टर बनाते नहीं हो तो। तो मैंने कहा आप एक काम क्यों नहीं करते, ये सारी जो प्रॉब्लम्स हैं ये लेके आप Modi जी के पास चले जाइए, Modi जी के पास तो हर चीज का सॉल्यूशन होता है। सर वो भी हमने करके देख लिया। Modi जी ने क्या किया, पहले पूरी प्रॉब्लम हमारी सुनी, उसके बाद बोला कि आप Amit Shah जी के पास चले जाइए। तो हम Amit Shah जी के पास चले गए। Amit Shah जी ने क्या किया, वो लिस्ट हमसे ले ली पूरी और उसके बाद बताया कि मैं सॉल्यूशन निकाल दूंगा इसको। हमने बड़ा you know खुशी मनाई कि चलो यार कहीं ना कहीं से कुछ ना कुछ तो सॉल्यूशन निकलेगा। तो पता चला कि जो वो लिस्ट थी उन सबके घर पे ईडी के छापे पड़ गए।
तो मैंने कहा ठीक है, फिर छापे पड़ गए तो क्या? कि सर उसमें राहुल और प्रियंका का भी नाम था लिस्ट में, उनके यहाँ भी। मैंने कहा उनका तो ऑलरेडी केस चल ही रहा था। तो फिर अल्टीमेटली सॉल्यूशन क्या निकला कि सर अल्टीमेटली सॉल्यूशन ये निकला कि ईडी के छापे जब पड़े तो उसके बाद से हमने ये डिसाइड किया कि जिसके यहाँ सबसे ज्यादा एक्चुअली you know embezzlement वाला या करप्शन का पैसा मिलेगा या जिसके अगेंस्ट में जो करप्शन के केसेस हैं सबसे स्ट्रांग मिलेंगे तो उसको उतनी ही बड़ी पोजीशन हम देंगे, ये हमने डिसाइड किया। तो मैंने कहा ये तो फिर आपका सॉल्यूशन तो निकल ही चुका, जितने पॉलिटिकल लीडर्स जितने ज्यादा करप्ट होंगे, जितना ईडी का स्ट्रॉन्ग केस होगा, उतनी उनको पावरफुल पोजीशन मिलेगी जब आपकी इंडिया I N D I A की सरकार बनेगी और National Advisory Council बनेगी। सब इसमें एक प्रॉब्लम और आ गई, अभी प्रियंका और सोनिया जी के बीच में टसल चल रही है। दोनों कहते हैं कि हम ही National Advisory Council के चेयरमैन बनेंगे। Sonia Gandhi पिछली बार बनी थी और वो कहती है इससे सब बढ़िया कोई पोजीशन इंडिया के अंदर हो ही नहीं सकती। It is power without accountability. आप तो कैबिनेट के ऊपर भी बैठे हो। तो मैंने कहा फिर क्या कर रहे हो अभी आप? सर हमें तो कुछ भी समझ नहीं आ रहा और इसकी वजह से एक्चुअली जो Gandhi Family है वो पूरी परेशान है। तो मैंने कहा इसका सॉल्यूशन तो एक ही इंडिविजुअल कर सकता है, Modi. उसके पास आप ऑलरेडी जाके आ चुके। तो अगला जो सॉल्यूशन है, मैं ये कहता हूं ये जितनी आपकी सारी प्रॉब्लम्स हैं वो सब लेके आप पब्लिक के पास जाइए और पब्लिक को बताइए कि हमारी ये ये प्रॉब्लम्स हैं और Modi जी इनको सोल्व नहीं कर रहे हैं और हम इसलिए Modi जी से नाराज हैं। बस पब्लिक आपको सॉल्यूशन दे देगी। He agreed with me. जा रहे पब्लिक के पास और पब्लिक आप देख लो आपको कैसे इनको सॉल्यूशन प्रोवाइड करना है, ये आपके हाथ में है इस देश का भविष्य। Thank you. Please like, share and subscribe.